हलो फैंस आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे आधनिक घरेलू चैनल में दोस्तों आज हम अपने वीडियो में आप से बात करेंगे स्कीन साइन और स्कीन लाइट क्रीम के बारे में ये दोनों क्रीम सभी मेटकल इस्टोरों में आसानी से मिल जाती है दोनों में काफी समानता है और दोनों का काम भी एक ही है और दोनों ही क्रीमों में हाइड्रोकिनोन, ट्रेटिनोईन, मोमेटरसोन, फिरोर्ट नामक कैमिकल आएड है इसकीन साइन क्रीम की 15 ग्राम की ट्यूब का दाम 120 रुपए है और इसकीन लाइट क्रीम की 20 ग्राम की ट्यूप का अदाम 165 ठुपए है इन क्रीमों को राथ में इस्तेमाल करने की सलाह दी जाती है और इन क्रीमों की महप भी कैमिकल जैसी है दोस्तों, ये चहरे को गोरो बनाने के लिए इस्तेमाल की जाती है जब आप इनका इस्तेमाल सुरू करते हैं तो तीन-चार दिन बाद से ही आपका चेरा इतना गोरो हो जाता है कि आप अपने दोस्तों के बीच आकारसा का केंज बन जाते हैं पर ये तो इन क्रीमों का सुरुवांती इफेक्ट है पर दोस्तों दो हब्ते बाद असली साइड इफेक्ट सामने आता है 15 दिनों के इस्तेमाल के बाद ये क्रीम आपकी स्कीन को इतना पतला कर देती हैं कि आपका चेरा लाल हो जाता है खास तर से आँखों के नीचे के नाजुक एरिया को तेज धूप में निकलने पर आपके चेरे में जलन भी महसूस होती है और आप फिर भी इन क्रीमों को लगाना जारी रखते हैं तो ये आपकी स्कीन को पर्मानेंटली खराब कर सकती है यहां तक की स्कीन कैंसर भी हो सकता है जब आप इन क्रीमों का इस्तेमाल बंद करते हैं तो आपका चेरा पहले से भी ज्यादा काला और डार्क नजर आता है इसलिए दोस्तों ये क्रीमे आपके चेरे के लिए सेफ नहीं हैं इनका इस्तेमाल ना करें और यदि कर रहे हैं तो एकदम से ना बंद करके थोड़ी थोड़ी मात्रा में कम करते हुए बंद करें और साथ ही दिन में 3-4 बार एलोवेरा जल से चेहरे में मसाज करते रहें ताक इन क्रीमों के ज़्यादा साइड एफेक्ट से बच सकें दोस्तों हमने पहले भी अपने वीडियो में कहा है कि कोई भी मेडिकेड़ क्रीम का इस्तेमाल अपने चेहरे पर ना करें और यदि फिर भी करना चाहते हैं तो अपने डांक्टर की सला आवस से लें हमारी कामना है कि आप सुस रहें, खुस रहें धन्यवाद दोस्तों